नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapk के आकलन परीक्षा की तैयारी को लेकर के और 101% सफलता प्राप्त कराने के लिए। तो आप सभी यहां पर आकलन परीक्षा में 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हम बता देते हैं कि जैक के तरफ से यह स्पष्ट घोषणा कर दिया गया है कि आपकी एग्ज़ाम मई में होगी और आपका जो एग्ज़ाम होगा वह पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्नों पर होगा। और आप लोग यहाँ पर बहुत से ऐसे नोट्स को परचेज किए हैं जो आपको एक्सरसाइज वाइज पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न का नोट्स नहीं है। तो यदि आप 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं और कम पढ़ करके अधिक सफलता लेना चाहते हैं तो वो आपका टेक्स्ट बुक है। यदि आप टेक्स्ट बुक पढ़ लेते हैं तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ पाते हैं तो हमारे चैनल पर ओनली फॉर टेक्स्ट बुक पर टेक्स्ट बुक पर आधारित jac model पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स यहाँ पर बनाया गया है जो कि आपको jac model पर आधारित होगा और आपके टेक्स्ट बुक का exercise wise notes NCERT PDF आपको मिलेगा और यहाँ पर साथ में तैयारी भी कर सकते हैं आप। तो अभी आपको मेगा ऑफर दिया जा रहा है, पाँच सौ एक रुपये वाले कोर्स से सिर्फ और सिर्फ तीन सौ इक्यावन रुपये में परचेज आप कर सकते हैं और यहाँ पर मई जून जब तक परीक्षा होती है तब तक आप पढ़ सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि केवल हम यहाँ पर नोट्स को ही परचेज करें तो आप नोट्स ले सकते हैं। प्रत्येक विषय का नोट्स आपको उनतीस रुपये में होली के शुभ अवसर तक दिया जा रहा है। तो आप उनतीस रुपये में लेकर के किसी भी सब्जेक्ट का नोट्स और पीडीएफ पढ़ सकते हैं। और पूरी क्लासेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो तीन सौ पचास रुपये में पूरी क्लासेज को आप ज्वाइन करके मई तक के लिए पढ़ सकते हैं। और यह केवल जो है आपको jac model पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न है जिसमें किसी भी प्रकार का आपको कुछ भी नहीं दिया गया है, एक्स्ट्रा केवल पाठ्यक्रम पर। तो आप सभी अवश्य देख लें।
सार माना जाता है, संविधान का सार किसको माना जाता है? प्रस्तावना को, आधारभूत मूल्य को, राजनीतिक व्यवस्था को या सभी को? तो देखिए संविधान का जो सार है वो आपको किसको माना जाता है? तो प्रस्तावना जो है वो संविधान का मूल सारभूत तत्व है, तो प्रस्तावना को ही संविधान का सार माना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा अखंडता शब्द जोड़ा गया है, कब जोड़ा गया है? चौवालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन, छियासवें संविधान संशोधन या कोई नहीं। देखिए ये प्रश्न भी आपका जेटेट का है और jharkhand के यहाँ पर दो एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है। और ये आपका किस क्लास में है? तो आप देखिए यहाँ पर क्लास जो आपको बताएं एट का एक्सरसाइज टू है, तो बताइए आता है कि नहीं आता है आपके टेक्स्ट बुक से? तो अभी भी आपका जो परीक्षा है ना वो टेक्स्ट बुक से ही आने जा रहा है। आप यहाँ पर धैर्य रखिए, सारे प्रश्नों को यहीं से लड़ने जा रहा है जो मैं नोट्स आपको दे रहा हूँ। एकदम गांठ बांध लीजिएगा, इसलिए जल्दी जल्दी जुड़ जाइए आप लोग, जो नहीं जुड़ेंगे पछताइएगा आप लोग, ठीक है। तो चलिए चौवालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन, छियासवें संविधान संशोधन। तो देखिए प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा अखंडता शब्द जो जोड़ा गया है वो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया है। किसके तहत?
तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष, समाजवादी तथा अखंडता शब्द जोड़ा गया है। आपको हम बता देते हैं, देखिए इसमें इस तरह से भी प्रश्न पूछा गया है बहुत बार कि प्रस्तावना में अखंडता शब्द जोड़ा गया है, प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है, प्रस्तावना में समाजवादी पंथ जोड़ा गया है, कैसे जोड़ा गया है, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सी चीजें यहाँ पर प्रश्न आपको निकल के आती है जो हम आपको बताते रहते हैं। चलिए अगला देखिएगा यहाँ पर, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? राजीव गांधी, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, सोनिया गांधी या श्रीमती इंदिरा गांधी। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? आप लोग भी सही आंसर यहाँ पर दे रहे हैं, श्रीमती इंदिरा गांधी जो है भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किला पर कौन झंडा फहराते हैं? स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किला पर जो झंडा फहराया जाता है वहां पर कौन झंडा फहराते हैं? ये प्रश्न तीन बार अब तक देखेंगे तो आपको निकल के आ चुका है JHARKHAND के एग्जाम में, ठीक है। तो ये बार बार आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो आप देख लीजिएगा, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या कोई नहीं। तो स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किला पर जो है कौन फहराते हैं? तो प्रधानमंत्री झंडा फहराते हैं। कौन फहराते हैं? प्रधानमंत्री फहराते हैं। अगला है, भारत कैसा देश है? लोकतांत्रिक देश है, जनतांत्रिक देश है, गणतांत्रिक देश है या कोई नहीं। तो भारत कैसा देश है? भारत जो है एक लोकतांत्रिक देश है। लोकतांत्रिक देश का मतलब जनता यहाँ पर मुख्य होती है और जनता के द्वारा चुन करके सरकार जाती है। लोकसभा तथा विधानसभा का चुनाव होता है। लोकसभा तथा विधानसभा का चुनाव होता है प्रत्येक पाँच वर्ष पर, प्रत्येक चार वर्ष पर, प्रत्येक तीन वर्ष पर या कोई नहीं। तो लोकसभा तथा विधानसभा का जो चुनाव होता है वो प्रत्येक कितने वर्षों पर होता है? पाँच वर्षों पर होता है। राइट आंसर इसका एक होगा, ये होगा। अगला है, भारत में किसका पद सर्वोच्च होता है? भारत में जो है सबसे सर्वोच्च पद कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या कोई नहीं। अभी तक JHARKHAND के एग्जाम में यह दस बार प्रश्न आ चुका है। जो भी एग्जाम में जाइएगा उसमें जीके के अंतर्गत ये प्रश्न बार बार आ रहा है। तो हम वैसे ही प्रश्नों को आपको समावेश भी कर रहे हैं और आपको यह बताने का भी कोशिश कर रहे हैं कि टेक्स्ट बुक से कितना प्रश्न आ रहा है। तो भारत में किसका पद सर्वोच्च होता है? तो राष्ट्रपति का पद जो होता है सर्वोच्च होता है। अगला है, राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? चार वर्ष, पाँच वर्ष, छह वर्ष या कोई नहीं। तो राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो राष्ट्रपति का जो चुनाव है वो पाँच वर्षों के लिए होता है। और अब तक JHARKHAND के एग्जाम में दस बार पूछ दिया गया है, जेएसएससी कंडक्ट जितना भी एग्जाम कर रही है उसमें पूछा जा रहा है। तो इस तरह से JHARKHAND में आपकी भी परीक्षा है और आपके भी यहाँ से प्रश्न भिड़ने वाले हैं। सारे नोट्स और पीडीएफ को परचेज करते चलिए, देखते चलिए। आपकी आकलन परीक्षा, आपकी जेटेट परीक्षा, आपकी sahaykadhyapk परीक्षा यहाँ से एक सौ एक प्रतिशत निकल जाएगी।
भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 21 या कोई नहीं। तो भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? तो देखिए ये जो अनुच्छेद शामिल है आपको भाषण तथा अभिव्यक्ति की, वो आपका हो जाएगा अनुच्छेद 19 में। किसमें है? अनुच्छेद 19 में। ये भी प्रश्न आया हुआ है। विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रदान की गई है अनुच्छेद 21 में, अनुच्छेद 25 से 28 तक, अनुच्छेद 30 तक, अनुच्छेद 24 तक। तो यहाँ पर देखिए विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता जो प्रदान की गई है वो आपका अनुच्छेद जो है 25 से लेकर के 28 तक में दिया गया है। और यह भी प्रश्न आपका जेएसएससी में पूछा हुआ प्रश्न है। तो सारे प्रश्न आपके एनसीईआरटी, जेसीईआरटी जो भी है आपका टेक्स्ट बुक उसी से निकल के आ रहा है। इसलिए आप सभी इस टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स यदि एक बार देख जाइएगा तो आपको यहाँ पर 101% सफलता मिलने वाला है। राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर, 31 अक्टूबर या 28 अक्टूबर। तो देखिए राष्ट्रीय एकता दिवस जो है वो 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। कितने अक्टूबर को मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? 101 बारी प्रश्न आया हुआ है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल या कोई नहीं। तो भारत के प्रथम गृह मंत्री जो थे वो आपके थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। 101 बार आया है और आपका क्लास 8 का एक्सरसाइज 2 में यह प्रश्न दिया हुआ है। बताइए कि एनसीईआरटी को लोग नहीं देखते हैं और बदनाम करते हैं, कहाँ से प्रश्न आता है। सारा प्रश्न टेक्स्ट बुक से आ रहा है, कहीं से नहीं आ रहा है। बस टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, जो नहीं पढ़ पा रहे हैं वो यहाँ हमारे साथ जुड़िए, सारे प्रश्न का निचोड़ हम निकाल के आपको दे रहे हैं। अगला प्रश्न हो जाएगा, भारत का बिस्मार्क कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, पंडित जवाहरलाल नेहरू को, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को या कोई नहीं। तो भारत का बिस्मार्क किससे कहा जाता है? बहुत ही बार, और ये जेटेट में दो बार आया है, दोनों बार जेटेट में आया कि भारत का बिस्मार्क किससे कहा जाता है। इसका राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। देसी रियासतों का एकीकरण के कारण इन्हें भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। 560 देसी रियासतों के एकीकरण में किसने भाग लिया? देखिए देसी रियासतों का एकीकरण में किसने भाग लिया, आ गया वो प्रश्न। पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल या कोई नहीं। तो यही वह सरदार वल्लभ भाई पटेल थे जो देसी रियासतों का एकीकरण किया। इसी एकीकरण के कारण इन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है और ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ठीक है, ये प्रश्न बार बार आ गया है, भारत का बिस्मार्क, तो आप भी याद रख लीजिएगा, शायद हो सके कि इस परीक्षा में भी आपको आ जाए। देखिए यहाँ पर हमने कुछ नोट्स आपको दे दिए हैं, इसी के लिए आप थोड़ा सा याद कर लीजिएगा।
2014 ईस्वी से प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 31 अक्टूबर को भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म दिवस है। उन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है क्योंकि इन्होंने 560 देसी रियासतों का एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो इस तरह से यहाँ पर आप सरदार वल्लभ भाई पटेल को याद रखिएगा कि बहुत ही बहुत ही जो थे यहाँ पर राजनीतिक आदमी थे और उन्होंने बहुत सारा काम अपने देश के लिए किया है। तो देसी रियासतों के एकीकरण में इनका महत्वपूर्ण भूमिका आता है और इन्हें भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। बार बार प्रश्न आता है तो आप इसको जरूर देख लीजिएगा। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आप सभी का आंसर आ गया होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, देखिए यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपको हम बता देते हैं, इस तरह के नोट्स देखिए बहुत कम ही जगह पर मिलते हैं और बहुत यदि कम दाम में मिलते हैं तो आप लोगों को एक बार लेकर के जरूर पढ़ लेना चाहिए, नहीं तो कितने पैसे आते हैं कितने पैसे चले जाते हैं, लेकिन जब एक बार एग्जाम चली जाएगी ना तो फिर आपको पाँच साल छः साल चार साल पछताना पड़ जाता है। इसलिए पछतावा ना हो, इसके लिए आप अभी ही जुड़िए और टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे नोट्स को यहाँ से परचेज कर लीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार के सिवान जिले के जीरादेई नमक गांव से थे। वे दो बार लगातार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे, अभी तक इनका रिकॉर्ड नहीं टूट पाया। ठीक है, किसके जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? किसके जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, पंडित जवाहरलाल नेहरू या कोई नहीं? किसके जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? देखिए डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्मदिन जो है वो शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए आगे आपको थोड़ा सा हम दिखा देते हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन दो बार उपराष्ट्रपति एवं एक बार राष्ट्रपति रहे। वे एक शिक्षक भी रह चुके हैं। उनके जन्म दिवस को ही दिन को ही शिक्षक दिवस के रूप में
प्लास्ट में एक हरे रंग का वर्णक पाया जाता है। ठीक है, क्लोरोप्लास्ट क्लोरोफिल जो है उसमें हरे रंग का वर्णक पाया जाता है, तभी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होगी। आ, कहते हैं उससे क्या कहते हैं? क्लोरोफिल, सोलर, परत या कोई नहीं। ठीक है, तो क्लोरोप्लास्ट में एक हरे रंग का वर्णक जो ऊपर वाला पाया जाता है उसको हम लोग क्लोरोफिल कहते हैं, क्योंकि इसी से प्रकाश का संश्लेषण होता है और खाद्य प्रक्रिया भोजन बनता है। तो इसको क्या कहेंगे? क्लोरोफिल, यानी यह भराएगा क्लोरोफिल भरा जाएगा। ठीक है, राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लोरोफिल कहाँ कहाँ पाया जाता है आपको बताना है, पूछा जा रहा है क्लोरोफिल कहाँ कहाँ पाया जाता है? सिर्फ पौधों में, सिर्फ जंतुओं में, दोनों में या कोई नहीं। ठीक है, तो क्लोरोप्लास्ट जो पाया जाता है या क्लोरोफिल जो पाया जाता है वो सभी जगह नहीं पाया जाता है, वो सिर्फ किस में पाया जाता है? पौधों में पाए जाते हैं, और उसमें भी किस में? तो हरे पौधों में। किस में पाए जाते हैं? हरे पौधों की पत्तियों में पाए जाते हैं। बात समझ गए? तो क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है? सिर्फ पौधों में पाया जाता है, जंतुओं में नहीं होता है, दोनों में नहीं होता है, कोई नहीं होता है। ठीक है, तो पौधों में पाए जाते हैं और वो किस प्रकार के पौधे? हरे पौधों में पाए जाते हैं और उनकी सभी पत्तियों में मौजूद रहते हैं। ठीक है,
पौधे प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम के द्वारा निर्मुक्त करते हैं। पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं? तो प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम निर्मुक्त करना मतलब छोड़ना या निकालना। तो क्या वो निकालते हैं, क्या वे निर्मुक्त करते हैं, आपसे पूछा गया था। पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम के द्वारा क्या निर्मुक्त करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन या जलवाष्प, क्या करते हैं? ठीक है, तो पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा जो है यहाँ पर जो छोड़ते हैं वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो वायुमंडल में छोड़ते हैं और वायुमंडल से लेते क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। तो ये ऑक्सीजन छोड़ते हैं। और ये प्रश्न आपको बता दे रहे हैं 101 से ज़्यादा बार अब तक पूछ दिया गया है कि पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या निर्मुक्त करते हैं या क्या छोड़ते हैं या क्या निष्कासित करते हैं, बहुत तरह से पूछा जाता है। तो ऑक्सीजन छोड़ते हैं पेड़ पौधे, ठीक है, क्या छोड़ते हैं? ऑक्सीजन, जो मानव के काम में आता है। प्रकृति का फेफड़ा किसको कहा जाता है? आपको बताना है प्रकृति का फेफड़ा किसको कहा जाता है? वायु को, जल को, वन को या सब भूमि को, किसको कहते हैं? ठीक है, तो देखिए प्रकृति का फेफड़ा जो है यहाँ पर वन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? वन को कहा जाता है, क्योंकि वन ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन को निर्मुक्त करते हैं, और वन क्या करते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं। जो हमारे लिए खराब चीज़ होता है उसको ग्रहण करके उसको हमारे लिए जो जरूरी चीज़ है वो छोड़ते रहते हैं, इसलिए वन को प्रकृति का फेफड़ा के नाम से भी जाना जाता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, नोट्स बनाया हुआ है, जो नोट्स परचेज करते हैं, वन वायुमंडल में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बनाए रखते हैं, इसलिए वनों को प्रकृति का फेफड़ा भी कहा जाता है। वृक्ष जल को अवशोषित करते हैं। वृक्ष जो हमारा होते हैं वो जल को किस प्रकार से अवशोषित करते हैं, जल को किस प्रकार से सोखते हैं? पत्ता के द्वारा, तना के द्वारा, जड़ के द्वारा या कोई नहीं। किसके द्वारा पेड़ पौधे जो है जल का अवशोषण करते हैं? तो पेड़ पौधे जो है या जल का अवशोषण जो होता है वो जड़ों के द्वारा करते हैं। किसके द्वारा करते हैं? जड़ों के द्वारा पेड़ पौधे जल का अवशोषण करते हैं। ठीक है, अगला है ग्लोबल वार्मिंग, विश्व उष्णन का प्रमुख कारण क्या होता है? ऑक्सीजन का बढ़ जाना, CO2 का बढ़ जाना, जल का बढ़ जाना या कोई नहीं। ठीक है, ऑक्सीजन का लेवल बढ़ने से कोई हमें नुकसान नहीं होती है। कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ जाना, यदि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाएगा तो वायुमंडल क्या होगा, ज़्यादा गर्म हो जाएगा। जब ज़्यादा गर्म होगा तो उसी को हम लोग कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। वायुमंडल का ज़्यादा गर्म हो जाना ग्लोबल वार्मिंग, या उसी को कहते हैं विश्व उष्णन। तो कार्बन डाइऑक्साइड की यदि अधिकता होगी तो ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, चिपको आंदोलन किस राज्य में चलाया गया? मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा या कर्नाटक। ठीक है, ये चिपको आंदोलन भी 1001 बार पूछ दिया गया, इसलिए चिपको आंदोलन सारे नोट्स देख लेंगे, लेकिन फिलहाल अभी जो पूछा गया उसको बताते हैं। चिपको आंदोलन जो है ये कहाँ पर चला गया है? उत्तराखंड में चलाया गया है। ये भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है।
एपिको आंदोलन कहाँ चलाया गया? उत्तराखंड, झारखंड, हरियाणा या कर्नाटक? एपिको आंदोलन, तो देखिए एपिको आंदोलन जो है पहले यहाँ पर कर्नाटक में चलाया गया आप सभी का एपिको आंदोलन। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? टेलीविजन का आविष्कार किसने किया आपको बताना है। John M Baird, John L Baird, John Pixel या कोई नहीं, ठीक है। तो टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? तो जॉन एल बेयर्ड ने किया। किसने किया टेलीविजन का आविष्कार? जॉन एल बेयर्ड ने किया टेलीविजन का आविष्कार, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? सूचना का अधिकार अधिनियम जो है यह कब पारित किया गया? 2001 ईस्वी में, 2002 ईस्वी में, 2003 ईस्वी में या 2005 ईस्वी में, ठीक है। ये सूचना का अधिकार राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, जिसको हम लोग कहते हैं राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? 2001, 2002, 2003 या 2005। तो देखिए इसका राइट आंसर जो है 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया गया है। और यह प्रश्न आपको बता देते हैं झारखंड के एग्जाम में भी आ गए हैं और यूपी के एग्जाम में भी आ गए हैं और बिहार के एग्जाम में भी आ गए हैं। यानी सूचना का अधिकार अधिनियम जो है ये बार बार प्रश्न आ रहा है, तो आपका भी पूछा जा सकता है, इसलिए आप सभी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं यहाँ पर, हाँ, भारतीय स्टेट बैंक की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है भारतीय स्टेट बैंक की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? अरुंधति भट्टाचार्य, आर्यन गर्ग, आर्य भट्टनस्वर या अरुंधति कुमारी, ठीक है। तो देखिए भारतीय स्टेट बैंक की प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी वो आपकी थी अरुंधति भट्टाचार्य। कौन थी? अरुंधति भट्टाचार्य। अगला है भारत की प्रथम आईपीएस, भारत की प्रथम आईपीएस भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी कौन है? भारत की प्रथम आईपीएस भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी कौन है? किरण बेदी, प्रशांत, किरण खलखो या सभी, ठीक है। तो देखिए भारत की प्रथम जो है यहाँ पर वो आपका जो है यहाँ पर किरण बेदी है। कौन है भारत की प्रथम आईपीएस या प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी? वो यहाँ पर किरण बेदी के नाम से जाना जाता है, जो कि बहुत ही मशहूर है, ठीक है। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम लागू किया गया। महिला संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया आपको बताना है, ठीक है। 2004 ईस्वी में, 2005 ईस्वी में, 2006 ईस्वी में या 2008 ईस्वी में, ठीक है। घरेलू हिंसा से महिला सुरक्षा के लिए लागू किया गया है, वो कब यहाँ महिला सुरक्षा के लिए लागू किया गया? तो ये आपका जो है 2005 ईस्वी में इसको लागू किया गया है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, बताना है 8 मार्च, 9 मार्च, 20 मार्च या कोई नहीं। जेटेट में दोनों बार, जेटेट में 2013 और 2016 दोनों बार अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आया है जी, ठीक है। यूपी टेट में अब तक आपको बता दे रहे दस बार आया है, ठीक ना, दस बार आया है। बिहार में पांच बार आया है, यानी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस बार बार पूछता है, ठीक है। और ये किससे है? तो देखिए क्लास सेवन का एक्सरसाइज पांच राजनीति शास्त्र से हम लिए हैं, कहीं इधर उधर से नहीं लिए हैं, और सब बहुत विधिवत लिखा गया है महिला सशक्तिकरण के संबंध में, ठीक ना। तो ये आठ मार्च को ही अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। सब टेक्स्ट बुक से ही आ रहा है, कहीं से नहीं आ रहा, लेकिन सब परेशान है बाहर जा कर के पढ़ने के लिए, जिससे बहुत ही समस्या है, बहुत ही परसेंटेज खराब आता है, नंबर बहुत ज़्यादा फेल कर जाता है। इसलिए टेक्स्ट बुक पर आधारित नोट्स को ही पढ़िएगा, ज़्यादा कुछ इधर उधर पढ़ने की आवश्यकता आपको नहीं है। झारखंड में 2011 की जनगणना के अनुसार कुल साक्षरता दर कितनी है? देखिए आपको साक्षरता दर से जो प्रश्न पूछा जाता है वो हम आपको एक ट्रिक के माध्यम से बता दे रहे हैं, ठीक है, एक ट्रिक के माध्यम से बता दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर याद रखिएगा पाँच छः ना, गिनती लिखिएगा पाँच छः, उसके बाद क्या होता है बताइए, पाँच छः, उसके बाद आप लिखेंगे छः सात, उसके बाद क्या लिखेंगे आप, उसके बाद आप लिखेंगे सात आठ, ठीक है, देख लिए ना, पाँच छः छः सात और सात आठ। अभी सबसे ऊपर कौन रहती है बताइए, सबसे ऊपर पुरुष रहता है कि महिला? तो सबसे ऊपर में महिला रहती है, एकदम याद रखिएगा, सबसे ऊपर में कौन रहेगी, महिला, ठीक है, और सबसे नीचे में कौन रहेगा, पुरुष, सबसे नीचे में पुरुष। अब बीच में जो रहेगा ये औसत हो गया, महिला और पुरुष का औसत, ठीक है। यानी अगर कोई पूछ दे कि महिला साक्षरता दर कितनी है तो आपको बताना होगा छप्पन प्रतिशत या छप्पन पॉइंट समथिंग कुछ जा सकता है, ठीक है। अगर पूछेगा पुरुष साक्षरता दर कितनी होगी तो आपको बताना होगा सात आठ, अठहत्तर बताना होगा, कितना बताना होगा, अठहत्तर। और 2000 जनगणना गणना के अनुसार कुल साक्षरता दर कितना होगा, तो बीच में कुल हो गया महिला और पुरुष और बीच में कुल सड़सठ प्रतिशत। क्या बताना होगा आपको, सड़सठ प्रतिशत। इसका राइट आंसर सड़सठ प्रतिशत हो जाएगा। देख लेना, एक लाइन से लिखिएगा पाँच छः छः सात सात आठ, ऊपर हो गया महिला, नीचे हो गया पुरुष, ऊपर महिला नीचे पुरुष और बीच में औसत, बीच में औसत या कुल साक्षरता दर, ठीक है। याद हो जाएगा कि नहीं होगा? अगर याद हो गया, अगर ये अच्छा लगा आपको समझ, तो एकदम अभी लाइक कर दीजिएगा दोस्तों मेरे प्यारे, और जल्दी जुड़ जाइएगा क्योंकि यहाँ पर हम आपको सारा चीज ट्रिक दिया। अगर इसका सारा, अगर आप केवल राजनीति शास्त्र में अच्छा नंबर लाना चाहते हैं तो राजनीति शास्त्र का देखिए सब नोट्स बन गया। अब आप यहाँ से सब नोट्स परचेज कर सकते हैं, राजनीति शास्त्र का खरीद सकते हैं, ठीक है। तो JHARKHAND में जनगणना 2011 के अनुसार महिला साक्षरता दर कितनी है? देखिए अभी आपको बताया था साक्षरता दर के लिए क्या बताया था, एक बार फिर आपको बता देते हैं। देखिए आपको बताया था लिख लेना है पाँच छः छः सात सात आठ, ठीक है, एकदम याद रखिएगा। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पर पाँच छः तो सबसे ऊपर महिला ना, और सबसे नीचे पुरुष, और बीच में कुल होता है, बीच में कुल, यानी महिला साक्षरता दर कितना छप्पन, पुरुष साक्षरता दर कितना अठहत्तर, और कुल कितना तो सड़सठ, यही है। तो JHARKHAND में जनगणना 2011 के अनुसार महिला साक्षरता दर कितनी, तो महिला सबसे ऊपर है तो पाँच छः यानी छप्पन प्रतिशत, ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इसका आंसर राइट हो जाएगा। 2011 के जनगणना के आधार पर JHARKHAND में पुरुष साक्षरता दर कितनी है, अभी ये बताया था आपको हम कैसे लिखना था, पाँच छः छः सात सात आठ, ऊपर है महिला, नीचे रहेगा पुरुष, और बीच में रहेगा कुल, बीच में रहेगा कुल, बस ऊपर नीचे तक अगर याद कर लिए तो देखिए साक्षरता दर से एगो प्रश्न छप रहा है आपके एग्जाम में, यहाँ से एगो छाप दीजिएगा आप भी, समझ गए। तो 2000 JHARKHAND में पुरुष साक्षरता तब कितना हो गया 78, तो 78। अब देखिए 78.2 3 4 5 दे सकता है, लेकिन 79 होगा, 78 में कोई होगा ना, और वही उसका आंसर हो जाएगा।
जनगणना 2011 के आधार पर झारखंड में लिंगानुपात कितना है? देखिए प्रश्न को देख लीजिए, ये जेटेट ना 2013 2016 दोनों में जी, दोनों में से आया है लिंगानुपात, और कहाँ पर ही है? तो देखिए क्लास सेवन का एक्सरसाइज पाँच, हाँ वहाँ से छपा हुआ। बताइए कि आप लोग बहुत लोग गलत मार्क आ गए होंगे, तो कोई बात नहीं है, अबर देख लीजिए, अबर आप नोट्स देख लीजिए, जिससे कि अबर आपका स्कोर बढ़ जाए ना। जो चला गया उसको पछताना नहीं है, लेकिन जो मिल रहा है उसको जरूर खरीद लेना है, जरूर यहाँ से परचेज करके पढ़ लीजिएगा, नहीं तो ज़िंदगी भर पछताइएगा। तो जनगणना 2011 के आधार पर झारखंड में लिंगानुपात कितना है? नौ सौ सैंतालीस, नौ सौ पचास, नौ सौ छियानवे, आठ सौ तीस, ठीक है। तो झारखंड में जो लिंगानुपात है यानी एक हज़ार पुरुष पर जो है नौ सौ सैंतालीस महिलाओं का रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पर है, ठीक है। यानी झारखंड में लिंगानुपात कितना महिलाओं का कम है और एक हज़ार पुरुष पर केवल नौ सौ सैंतालीस महिलाएं जो है झारखंड में, ये सबसे बेस्ट स्कोर है, ठीक है। और यही पूछा जाता है आपको, ये भी आपको जेटेट में 2013 में पूछा गया था। तो देखिए आप कहाँ से मिस किए और किताब में सब चीज़ दिया हुआ था और आप लोग नहीं बनाए हुए, ठीक है। चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर होता है, यदि बच्चा के साथ कुछ होता है तो चाइल्ड हेल्पलाइन हेल्पलाइन नंबर होता है, वो चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर कौन सा आपको बताना है, ठीक है। तो चाइल्ड के लिए, बच्चों के लिए जो हेल्पलाइन नंबर सरकार की तरफ से चलाई जा रही है वो कौन है? दस सौ ग्यारह, दस सौ अंठानवे, दस सौ निन्यानवे, ग्यारह सौ, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर जो है वो है आपका दस सौ अंठानवे, कितना है? दस सौ अंठानवे होता है। अगला है पुलिस हेल्पलाइन नंबर कौन है? सौ, एक सौ एक, एक सौ आठ या कोई नहीं, ठीक है। तो पुलिस के लिए जो हम लोग हेल्पलाइन नंबर लेते हैं वो आप सभी को पता है सौ होता है, ठीक है। किसका होता है? सौ होता है। एक सौ एक किसका होता है? फायर ब्रिगेड के लिए। एक सौ एक किसका है? फायर ब्रिगेड के लिए। और एक सौ आठ किसका है? एम्बुलेंस के लिए है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, एम्बुलेंस का हेल्पलाइन नंबर कौन है? आइए क्या देखिए, एम्बुलेंस का हेल्पलाइन नंबर कौन है? एक सौ, जीरो जीरो एक, एक सौ आठ या एक सौ दो। तो अभी हम बता रहे थे एम्बुलेंस का जो हेल्पलाइन नंबर है वो है कितना? एक सौ आठ है। याद रख लीजिएगा, ये हेल्पलाइन नंबर वाला बराबर एग्जाम में छप रहा है, ये सब कहीं नहीं। अगर आप प्रैक्टिस सेट लेके बना रहे हो तो कुछ ना मिलेगा, सब किताबुए के देखिए आ रहा है और किताबुए कोई ना पढ़ रहे हैं और सब फेल कर जाइएगा। ट्रैफिक में हरा रंग के संकेत का अर्थ क्या है? आगे बढ़िए, रुकिए, वाहन की गति कम कीजिए या कोई नहीं, ठीक है। तो ट्रैफिक में जब हरा रंग हो गया तो इसका मतलब है कि आप आगे बढ़िए, लाल रंग हो गया इसका मतलब है कि रुकिए, और पीला रंग हो गया इसका मतलब है कि वाहन की गति को कम कीजिए, ठीक है। तीनों रंग को आप समझ लीजिएगा यहाँ पर।